क्या ajay Devgn की फुटबॉल फिल्म Maidaan box-office पर गोल बनाएगी? हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार and welcome to Komal Nahta Official. इस वीडियो में हम review करने जा रहे हैं आज सिनेमाघरों में रिलीज हुई फिल्म Maidaan को। लेकिन सबसे पहले आपको याद दिलाना जरूरी है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल यानी आपके चहीते चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो इस वीडियो को देखने के बाद तुरंत बाद जरूर कीजिएगा। Maidaan Indian football coach Syed Abdul Rahim की कहानी है। Syed Abdul Rahim, who is known as the architect of modern Indian football. जब वो कोच थे तब इंडिया का गोल्डन एरा ऑफ फुटबॉल माना जाता है। तो ये सैयद अब्दुल रहीम की भूमिका निभा रहे हैं ajay Devgn। वो इंडियन टीम के कोच हैं, लेकिन उस टाइम इंडियन टीम का परफॉर्मेंस बहुत बुरा रहता है और इसलिए फुटबॉल फेडरेशन में मीटिंग होती है और सैयद अब्दुल रहीम को बहुत ताने मारे जाते हैं। तब रहीम साहब कहते हैं कि अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी है तो ये भी रिस्पॉन्सिबिलिटी मुझे दीजिए कि मैं टीम चुनूं। बड़े रिलक्टेंटली फेडरेशन वाले उन्हें ये रिस्पॉन्सिबिलिटी देते हैं और वो अपनी एक टीम बनाते हैं। टीम अच्छा फेयर करती है, लेकिन एक स्टेज आता है जहां पर फेडरेशन वाले रहीम साहब को बाहर निकाल देते हैं। कहते हैं अब टीम का परफॉर्मेंस बुरा है and we need a new coach, यानी एक नए कोच को अपॉइंट करने का निर्णय लिया जाता है। और इस बैड न्यूज के साथ रहीम साहब के पर्सनल लाइफ में भी एक बैड न्यूज आती है। दिन, हफ्ते, महीने गुजरते हैं, उसके बाद एक स्टेज ऐसा आता है जब रहीम साहब वापस फेडरेशन के पास जाते हैं और रिक्वेस्ट करते हैं कि मुझे वापस इंडियन कोच बना डालो एंड मैं इंडियन टीम को एशियन वर्ल्ड कप जिता कर रहूंगा। अगेन बड़े रिलक्टेंटली कुछ मेंबर्स हैं सख्त खिलाफ, लेकिन कुछ मेंबर्स उनके फेवर में हैं और इसलिए फेडरेशन वाले वापस रहीम साहब को इंडियन कोच बनाते हैं। किस तरह वो इंडियन टीम को एशियन वर्ल्ड कप जिताते हैं while fighting his own personal battle. मैंने कहा ना उनके पर्सनल लाइफ में भी एक बैड न्यूज आई है, तो उस बैड न्यूज को कोप करते करते कैसे वो इंडियन टीम को एशियन वर्ल्ड कप जिताते हैं, ये कहानी है। आइए सबसे पहले एनालाइज करते हैं इस फिल्म के स्क्रिप्ट को, यानी कथा, पटकथा और संवादों को। इस फिल्म की कहानी लिखी है साइवन क्वाड्रोस, आकाश चावला और अरुणवा जॉय सेनगुप्ता ने। कहानी borrows liberally from the real life of Syed Abdul Rahim. जैसा मैंने कहा ये उनकी बायोपिक है, तो लिबरली उनकी रियल लाइफ स्टोरी से बोरो करती है और उनकी real life story is full of drama, full of emotions and full of excitement. Screenplay लिखा है साइवन क्वाड्रोस ने with additional screenplay by Aman Rai, Atul Shahi and Amit Ravindranath Sharma. Amit Ravindranath Sharma who is also the film's director. तो स्क्रीन प्ले वैसे तो बढ़िया है, लेकिन it concentrates too much on Syed Abdul Rahim. Nothing wrong in that, लेकिन टीम मेंबर्स जिन्होंने इंडिया को एशियन वर्ल्ड कप जिताया, एटलीस्ट उनमें से कुछ टीम मेंबर्स के तो चेहरे याद रहने चाहिए, उनकी अचीवमेंट्स को बहुत बहुत करीबी तरीके से बताना चाहिए। ऑफ कोर्स जब ये टीम मेंबर्स अच्छे से परफॉर्म करते हैं फील्ड पर, उन पर कैमरा जाता है, लेकिन इस प्रकार से नहीं जाता है कि तीन या चार या पांच टीम मेंबर्स आपके हीरोज बन जाए, वैसा नहीं होता है। सो ये एक ड्रॉबैक है। एटलीस्ट चार या पांच टीम मेंबर्स को एक ऐसी जगह बना लेनी चाहिए थी ऑडियंस के दिलो दिमाग में कि वो फील्ड के एंड फिल्म के हीरो भी नजर आए। ऑफ कोर्स अल्टीमेटली क्रेडिट तो कोच को ही जाएगा, so there is nothing to take away from Syed Abdul Rahim's part, लेकिन टीम मेंबर्स कुछ एक्सेलेंट प्लेयर्स को भी बहुत ज्यादा स्कोप देना चाहिए था, जो कि स्क्रीन प्ले राइटर्स ने नहीं दिया है। एक और बात, फिल्म तीन घंटे एक मिनट की है रनिंग टाइम, लेकिन इसमें लाइट मोमेंट्स ना के बराबर है, तो तीन घंटों का टेंशन रिडन ड्रामा थोड़ा ऑडियंस को कम भाता है। लाइट मोमेंट्स होते, जोक्स, ह्यूमर, ये सब होता तो डेफिनेटली इंपैक्ट ज्यादा पड़ता। फर्स्ट हाफ में ये बातें अंडरलाइन होती है क्योंकि first half lengthy and boring लगता है। यहां पर मैं आपको बता दूं, फर्स्ट हाफ एक घंटे और नौ मिनट का है, सेकेंड हाफ एक घंटे और 53 मिनट्स, तिरपन मिनट का है। लेकिन फर्स्ट हाफ बहुत लंबा लगता है because it is boring, कहानी आगे नहीं बढ़ती है। और सेकेंड हाफ जो वन आवर 53 मिनट्स का है वो इतना फास्ट पेस्ड है एंड मेजरली वो फुटबॉल फील्ड पर दर्शाया गया है, लेकिन वो इतना एक्साइटिंग है कि फर्स्ट हाफ का जो वीक पोर्शन है उसे भी ऑडियंस भूल जाती है। कहने का मतलब है कि the first half is long, it feels long and boring, but the second half which is actually long, it doesn't feel it's long, fast pace है and super thrilling, super exciting है, क्योंकि आप काफी बार हार्ट बीट स्किप करते हैं कि अब क्या होगा, अब क्या होगा। एंड सेकेंड हाफ में आपको कुछ सीन्स रुलाते भी हैं। फॉर इंस्टेंस, जब बाप और बेटे यानी रहीम साहब और उनका बेटा हकीम, वो दोनों बात कर रहे हैं, जब हकीम इंडियन टीम में इंक्लूडेड नहीं है, वो सीन में रोना आता है। फिर प्रीवियस गोलकीपर जब नए गोलकीपर को अपने ग्लव्स देता है, ये कहकर कि तुम ये ग्लव्स पहन के खेलो, उसमें भी आंखें नम हो जाती है। वैसे ही जब नया कोच सबसे पहले बोर्ड रूम में हाथ ऊपर करता है, आपकी आंखें भर आती है।
एंड ऑफ कोर्स जब इंडिया एशियन कप जीत लेती है तब तो आप रोएंगे ही रोएंगे। कहने का मतलब है the second half is extraordinary but not the first half. Dialogues Ritesh Shah के हैं with additional dialogues by Siddhant Mago and they are very real and very heartfelt. ये तो बात स्क्रिप्ट की। अब एक नजर डालेंगे एक्टर्स के परफॉर्मेंसेस पर। ajay Devgn ने काम लाजवाब किया है। This is one of his career's best performances. Fantastic performance, किरदार में वो घुस गए हैं एंड जब वो अपनी पर्सनल बैटल लड़ रहे हैं एंड साइमल्टेनियसली इंडियन टीम के कोच है और मैचेस खेले जा रहे हैं, उनके चेहरे पर जो टेंशन है, बीमार है लेकिन टेंशन है, ओ my God, those scenes are to die for. Extraordinary performance and बहुत से सीन्स वो अपनी आंखों से एंड बॉडी लैंग्वेज से ही परफॉर्म कर देते हैं। डायलॉग्स बोलने की जरूरत ही नहीं पड़ती है उन्हें, क्योंकि उनकी बॉडी लैंग्वेज और उनकी आंखों से जो एक्टिंग करते हैं वो लाजवाब है। प्रियामणि जो उनकी बीवी सायरा की भूमिका निभा रहे, she is done a very fine job, लेकिन उनका किरदार इतना बोल्ड ना हो के वल्नरेबल होता तो डेफिनेटली इमोशनल अपील ज्यादा बनती। गजराज राव जो स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट रॉय चौधरी की भूमिका निभा रहे हैं, ही इज आउटस्टैंडिंग. क्या काम किया है एंड उनसे एक्चुअली आपको नफरत हो जाती है जो कि किरदार का डिमांड है। Baharul Islam in the role of Anjan is also outstanding. Rudranil Ghosh जो शुभांकर की भूमिका निभा रहे हैं, अगेन अ वंडरफुल परफॉर्मेंस, बहुत नेचुरल और बहुत ही बढ़िया बेहतरीन परफॉर्मेंस। फुटबॉल प्लेयर्स के रोल्स में एज I said सबने काम बहुत अच्छा किया है, लेकिन nobody creates that impression. In spite of that Amartya Ray जो चुनी गोस्वामी की भूमिका निभा रहे हैं, जर्नैल सिंह जो दविंदर सिंह बने हैं, मधुर मित्तल, इनका काम ऑफकोर्स है, लेकिन how one wishes उनकी छवि आपके दिलो दिमाग पर छप जाती। विजय मौर्य और Abhilash Thapliyal as the Indian commentators do full justice to their characters and federation members ने भी काम अच्छा किया है। So supporting cast has all acted very well. ये तो बात एक्टर्स के परफॉर्मेंसेस की। अब एक नजर डालते हैं डायरेक्शन और अन्य टेक्निकल एस्पेक्ट्स पर। अमित रविंद्रनाथ शर्मा के निर्देशन में ये फिल्म बनी है और उनका निर्देशन वाकई में टेरिफिक है, लेकिन उन्होंने दो बातों पर कम ध्यान दिया है। In his quest to highlight the contribution of Syed Abdul Rahim, उन्होंने फुटबॉल प्लेयर्स को इंपॉर्टेंस नहीं दिया है, which is a minus point. And secondly, light moments अगर होते तो film would have been more balanced. लेकिन हैविंग सेड that, कहना पड़ेगा कि उन्होंने गेम का एक्साइटमेंट और जो इमोशनल ड्रामा है वो बहुत बेहतरीन तरीके से बताया है। फिल्म में संगीत और बैकग्राउंड म्यूजिक दोनों ही ए आर रहमान के हैं। संगीत ऐसा है कि गाने कोई पॉपुलर नहीं हुए हैं and the songs have been penned by Manoj Muntashir Shukla. Again, not very easy on the lips lyrics, but background music by A R Rahman is out of the world. और जो फुटबॉल फील्ड के सीन्स हैं वो तीन कैमरामैन ने पिक्चराइज किए हैं, फ्योडोर लाइस, Tasadduq Hussain and Christopher Reid, those scenes deserve special mention. Extraordinary तरीके से ये पिक्चराइज किए गए हैं, they are of international standard. RP Yadav के एक्शन सीन्स और स्टंट सीन्स थ्रिलिंग हैं। ख्याति मोहन कंचन की production designing is of a very high standard और देवराव जाधव की editing super sharp, super crisp. In spite of that let it be said कि ये बहुत लंबी फिल्म है, अगर इसकी रनिंग टाइम 15-20 मिनट कम होती तो इंपैक्ट ज्यादा बढ़ता। तो overall Maidaan is a box office winner, लेकिन ये सुपर हिट या हिट नहीं होगी। इट विल स्क्रेप थ्रू, यानी 200 करोड़ की लागत में यह फिल्म बनी है, 200 सवा दो सौ करोड़ तक का उसका रिटर्न होगा। It's not a big hit, mainly for two reasons. एक, लाइट मोमेंट्स कम है। सेकेंडली, जो प्लेयर्स हैं वो लोगों के, पब्लिक के दिलो दिमाग में जगह नहीं बना पाते हैं। And of course one more reason, it is too lengthy.
यहां पर मैं आपको बता दूं कि आज इस फिल्म को ओपनिंग कमजोर मिली है और थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे की एडवांस बुकिंग भी कमजोर है।
तो दोस्तों, कैसा लगा हमारा review ऑफ Maidaan? कमेंट सेक्शन में जाइए और अपने कमेंट जरूर पोस्ट कीजिएगा। और अगर आपने भी ये फिल्म देख डाली है बिफोर वॉचिंग आवर वीडियो, तो हमें ये भी बताइएगा ऑफकोर्स आपके कमेंट्स द्वारा कि आपको फिल्म कैसी लगी एंड आपके हिसाब से ये कितना बिजनेस करेगी, यानी नेट इंडिया कलेक्शंस कितने होंगे। थैंक यू, शुक्रिया, take very good care of yourselves, see you soon.